ओम श्रीम नीन सरस्वत्याई नमाहा सम वेरियवस आर मीजर्ड एट पॉइंट आफ टाइम कुछ ऐसे वेरियवस होते हैं जिनकी मात्रा को जो आख कुछ टाइम के गैप में मापते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जिनको कब मापते हैं किसी निश्चित समय के बिंदु में तो फर्स्टrzy्ट इस्टीक या भंड़र स्टोक यह क्ाच्छू से $rimnault पॉइंट आफ टाइम ये सम्मय के एक बिंडू पे जो मापी जाने वाली मात्रा है उसको बोलते हैं स्टॉक सब को स्क्रीन दिख रही है ना ठीक है पर्टिकुलर पॉइंट आफ टाइम इस पॉर एक्जांपल वाट इस दा मनी इन यूर पॉकेट नाउं अभी शुरू में मनला अभी इसी वक्त आपकी जेड में कितना धन है इस तरह है ठीक है वाट वाट वाज दा बैलेंस इन यूर बैंक एकाउंट इन यूर सेविंग बैंक एकाउंट ऑन अप्रेल 1st 2021 एक अप्रेल 2021 को आपके बैंक काउंट में सेविंग बचत खाते के बैंक काउंट में कितना धन था इस तरह जो पॉइंट आफ टाइम मनलब एक डेट दी होगी या उस कोई टाइम दिया होगा उसी पॉइंट पे जो भी कॉंटिटी माज मिजर किजा है वोग इस टॉक कि ओड मार्ट का सट आप डॉत यह सारी होती है सटॉक्छ और त्ल्या वाटनिटी फिच खेंग वरे प्री अंक तन हम घेक न पानी प्र अैंक मान हट थूक्र खेंग अभी की तनदी को ए सारे अप्रमाइक अनु खेंग फें कितन वर ई सारे। एज दो और ब्या उसको बोलते हैं flow प्रवाः ठीक है जो quantity जैसे weekly क्षे क्वान्टी मापी जाती है वाट इज वीकली बेज्स, वाट इकृट्ली सेल ओ द फ़र्म किसी मस्दूर की on सबताहिक मस्दूरी क्या है या सबताहिक सेल क्या में बिक्री क्या है, what is your daily wage, what is your monthly income, yearly income, what is the rate of interest per day, per month, per year, जिसमें भी हम ये word लगा देते हैं, per, प्रतिवाला, ठीक है, per day, per month, per year, जो भी quantity इस तरह से बताई जाती है, वो सारी क्या होती है, flow होती है, per month means there is a gap of 30 days, per week means there is a gap of 7 days, per day means there is a time period of 24 hours, इस तरह के जो भी है, वो सब किसमें आएगा, flow में आएगा, पर वाह में, खिक है, saving bank, interest rate, interest rate on fixed deposit, interest rate is paid over a period of time, एक निश्चे समय के बाद interest pay किया जाता है, interest rate लगाया जाता है, per month, per year, per quarterly, एक महिने में, एक वर्स में, या एक चतुरसांस में, मलासाल वर्के चौताई हिस्से में, तिमाही में, चौत, चौमाही में, छौमाही में, इस तरह किसमें आएगे, flow, बस लोगों पहचानने का यह यह सब सबसे जो बेस्ट तरीका है, ज्यादा तर में लिखा रहेगा, पर, per month, per day, per hour, ठीक है, so here are some example of flow and stock concept, wealth is flow, wealth क्या है, धन, संपत्ति, flow है, how, because it is measured on a particular point of time, किसी निश्ची समय के बिंदु पर, जैसे election चलते हैं, election में, लोग जाते ने, अपनी wealth, सो करते हैं, तो क्या सो करते हैं, वोई, what is, what money they have, whatever money they have, at that particular point of time, when they are filling the form, जब form भर रहे हैं, वो candidates, तब उनके पास जो भी धन है, वो लिखते हैं, फार्म में, तो यह point of time पे है, what is the money in your pocket, now, income, income is measured, during a period of time, over a period of time, एक समय का gap होता है, आयर को मापने में, एक साल में, कितनी होती है, एक महिने में, कितनी होती है, ऐसे बताते हैं, labor force is number of laborers, who wants to work, who wants to work, ऐसे लोग जो काम करना चाते हैं, उनकी संक्या है, labor force, expenditure of money, this is per day, how much you spend per day, what is your per day expenditure, what is your weekly expenditure, ऐसे बताते हैं, एक महिने में, एक अपते में, कितना खर्चा होता है, capital means stock of capital at a particular point of time, capital formation means addition to new capital, addition to the stock of capital within a period of time, कुछ से एक निस्चित gap होगा, एक साल एक महिने में, जो भी capital, नई capital generate होती है, खरीदी जाती है, ठीक है, तो यह आगे सारे point दिये हुए, तो आपने आप पढ़ लेना, जो भी इसमें नहीं आ रहा है, वो बताना, quantity supply of money, बस यह वाला note करना है, supply of money, और quantity supplied, supply of money is a stock concept, यह वाला सब लोग note कर लेना, supply generally क्या होता है, word से, ठीक है, the word supply shows that there is a supply of anything, it may be flow concept, but supply of money is not a flow concept, यह सब लोग ध्यान रखना, money की supply flow concept नहीं है, नाम यह supply लिखा है, लिकिन यहां पर क्या होता है, we measure the quantity of money which is in the pocket of general public or in these demand deposits at a particular point of time, supply of money का मनला किसी एक निश्चित समय के बिन्द उपर, लोगों के पास जितना धन है, या उनके जो demand deposits हैं, मांग जमाए हैं बैंकों में, उसकी मात्रा को देखते हैं, ठीक है, तो यह money वाला बस हमको especially घ्यान लगना है कि यह stock है, chain in the supply of money, agent, flow, bank deposit, stock, interest on capital, flow, water, in water, in the overhead tank, leakage, leakage तो यह per minute कितना leak हो रहा है, ठीक है, per hour कितना leak हो रहा है, उसमें बताया जाएगा, distance between Delhi and Mumbai, Delhi और Mumbai के बीच में तो दूरी है, तो change नहीं होनी है, fix है, तो this is a concept of stock, this is a stock concept, speed of car, per hour, per day, per minute, per second, speed को कैसे मापते हैं, per second, per hour में न, यह तो क्या हो गया, flow, ठीक है, rice story ने go down, sales of rice, sales तो per day, per month, चलेगा, population of country, number of birds, ठीक, यह 7th point में नोट करना, in some example, both distance and speed, both are given in some example, then, कौन सो कौन से बताया थे भी, stock or flow, में, distance और दूरी भी दी रहेगी, और यह गती भी दी रहेगी, किसी किसी को स्ट्र में, ठीक है, तो फिर बताना पड़ेगा कि यह stock है, यह flow है, तो उसमें हो जाएगा दोनों है, ठीक है, एक कार यह कि, वो दोनों है, stock है और flow भी है, because speed of the car is a flow and distance between Delhi to Agra, it's stock, Delhi से Agra के बीच में जो दूरी है, वो stock है, और speed जो एक कार की चल लई है, वो flow है, अब difference तोनों के बीच में, stock and flow, the difference, stock refers to the value of a variable at a particular point of time, particular point of time, यह एक समय के बिंद पर, जिस समय बोला जाएगा, उस समय, जिस date को बोला जाएगा, उस समय जो कुछ भी quantity है, मात रहा है, वो सारी आईगे, stock में, and flow refers to the value of variable during a period of time, means there is a time span, span of time, time का एक कैप होगा, समय की कुछ अंतराल होगा, किक है, मजदूरी कितने दी में मिलती है, एक दी में मिलती है, एक गंटे में मिलती है, ऐसा मिलती है, interest rate कब मिलता है, per day, per hour, per month, capital formation कब होता है, per month, per year, ऐसे, stock is not time dimensional, it is not time dimensional, एक गंटा, एक मिलती है, एक गंटा, एक मिनाट, ऐसा कुछ ने रहता है, it is measured at a specific point of time, एक समय की किसी बेंदू पर मापा जाता है, and flow is time dimensional, flow क्या आउटा है, time dimensional, means here, we will get a period of time, and it is measured per hour, per month, hour, per year, प्रतिघंटा, प्रतिमा, प्रतिवर्स, ऐसे मापते हैं इसको, stock impacts flow, means both are mutually interdependent, stock impacts flow and flow impacts stock, stock क्या करता है, flow पर प्रवा, यानि प्रवा पर अपना, जो प्रभाव है, वो डालता है, प्रभावित करता है प्रवा को, और flow है, वो stock को प्रवावित करता है, दोनों एक दूस्य को प्रवावित करते हैं, दोनों एक दूस्य पर निर्वर है, if the stock is greater than, the flow will also be greater, अगर stock जादा है, तो flow भी जादा होगा, ठीक है, flow impacts stock, if flow is greater than, stock will also be greater, अगर flow जादा है, तो stock भी greater होगा, कैसे दोनों इस दूसरे पर निर्वर हैं, दोगो, for example, if we have large stock, a big stock of capital, then we will be able to supply more goods and services, means flow of goods and services will also be high. अगर हमारे पास ज्यादा stock है, capital का पूंजी का अच्छा stock लगा हुआ है, तो हम वस्तों और सिवाओं की जो मात्रह है, वो भी ज्यादा आप पूर्ति कर पाएंगे, होगा की नहीं होगा, तो यह supply of goods and services सिक्या है, supply of any good per day, supply of milk per day, supply of electricity per day, कुछ भी है, तो यह सब क्या होता है, यह तो flow है, तो stock ज्यादा होगा, हमारे पास तो ज्यादा supply होगी, and if flow is greater than stock will be greater, फो ज्यादा है, तो stock greater होगा, कैसे होगा, ठीक है, if interest rate on capital is 5%, then 5% per year, then interest on rupees 100 will be rupees 5, so next year, our stock will be increased to 105 from rupees 100, अगर मान लो, flow, यानि की interest rate हमारे account में, जो प्याजदर है, वो 5% है, तो हमें 100 रुपया हमारा stock में है, तो 5% interest बढ़ेगा, तो साल बर बाद 105 रुपया हो जाएगा, ठीक है, and if the interest rate is 10% and we have the same stock, rupees 100, then after 100, after one year, rupees 100 will become rupees 110, this stock will be higher, अगर 10% है ब्याजदर की दर, ठीक है, if flow is higher, then the stock will also be higher, flow जादा होगा, तो stock जादा होगा, and if stock जादा है तो flow जादा होगा, stock जिसे rupees 100 से जादा अगर हमने कर लिया, interest rate मान लो नहीं change होता है, 5 दी रहता है, ठीक है, but the stock of wealth is 5000, from 100, we are getting flow of rupees 5, but stock, if stock is rupees 5000, and interest rate is still 5%, 5000 रुपे का stock है, और ब्याज की दर, पांच पिस्चत है, अभी भी, तब क्या होगा, how much money will, we are, how much flow, and addition will be there, कितना addition होगा, कितना जूड़ेगा, इसमें 5000 का 5%, 250, ठीक है, 100 रुपे है, तो 5 रुपे है का flow हुगा, और 5000 है, तो 250 का flow हुगा, यानि इस flow ज़्यादा है, तो इस टाक ज़्यादा होगा, इस टाक ज़्यादा है, तो flow ज़्यादा होगा, दोनों एक दूसरे से, एक दूसरे को प्रभाविश करते हैं, एक दूसरे से इंटरडेपेंडेंडेंट है, मुच्वली डिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें अब ये देखना है Did you know certain concepts in economics are studied only as flow variables not as stock variables कुछ ऐसे concept हैं जिनको केवल flow concept में पढ़ते हैं flow variables कहलाते हैं ठीक है एक्चांपल दिया एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट बोथ हाथ flow because export एंपोर्ट बोथ हाथ मीजर्ड ओवर ए पीडियर आप तैं जो निर्यात आयात दोनों क्या हैं एक समय की अंतराल पर मापे जाते हैं महिने में कितना एक्सपोर्ट किया साल पर में कित ज्यादा होगा पर यह पर मंद तो इडीज़ पिज़ लो मानीचे कर यह लिबांप उपर वाले दुन कैं फ्लों है एक अपते में कितना सुगर का कंसमशन होता है एक दिन में कितना होता है आएसे में मापेंगे इसको ये परिवार का सुगर चीनी का कंसमशन हो गहा है वह भी फ्लो होगा service of tutor, एक गंटा पर डले है, दो गंटा पर दले है, ठीक है, या पर वीक चार गंटे है, यह सब क्या हुआ, इसक्या हुआ, इसक्ट प्लो कंसेप्ट, production of cement, this is also a flow concept, पर वीक, पर अबर्वर कमसीने से कितना production हो रहा है, यह मैनले कितना production हो रहा है, मसीनी आफिस सूगर मेल मसीनी मीश स्टॉक आप मसीन ठीक है तो इसी जे इस टॉक कांचेट इन में से किसी को कोई कंफ्यूजन है है कोई इसको कोई कंफ्यूजन हो रही है जल्ली बोल दे किसी भी अर्थवस्ता के चार सेक्टर या चार छेत्र ठीक है कौन से चार सेक्टर होते हैं फोर सेक्टर जहां पर पूरी अर्थवस्ता एकोनोमिक एक्टिविटी चलती है है ठीक सो फार्षट इस हाउस होल्ड सेक्टर कोई भी अर्थवस्ता के चार सेक्टर क्या है थाउस होल्ड सेक्टर प्रड़क्शन सेक्टर गोवर्नमेंट सेक्टर एंड रेस्ट आप दवर्ड सेक्टर यह चार छेत्र हैं ठीक बाकि यह आगे लिखें प्रडूसर अब क्या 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 करता है क्या रोल है एकोनोमी में देखेंगे इसे लोग जो परिवार में रहते हैं या सुतन रूप से अकेले रहते हैं जो भी हैं वे लोग आते हैं इसमें एक हैं तो इन डेस्क शुमर्स आर केंग्लूड़ेड इसमें अब बोड़ जो भी उपभोगता हैं वस्तों से मांप के वे सब आते हैं हाउसोर सक्टर एंडे आर आल्सो दा ओनर साफ फैक्टर साफ प्रड़क्शन उपदर के जो भी कारक हैं उनके ये मालिक हैं स्वामी हैं वाट हाड फेक्टर साफ प्रड़क्शन tähän लेंड लेवर कैपिटाल अक कि अ war and एंटों फिमाइवos इन्टर परिवर्सिप दीजपूर आज़ा फैक्टर साफ पुड़क्षन ये चारों क्या है उत्पादन की कारक हैं ठीक है उत्पादन की कारक भी लिखते हैं साधन में लिखते हैं कारक या साधनीन की सायता से हम क्या करते हैं उत्पादन करते हैं क्लास 9 में पढ़ा होगा और्गनाजिशन आप प्रड़क्षन फर्स चेप्टल में दाइस्टोरी आप वालंपूर विलेज पालंपूर गाओं की कानी में यह आधना उत्पादन की उत्पादन का संगठन क्य सब करके क्या करते हैं हम उत्पादन करते हैं बिना भूमि स्राम पूजी और साहस के उत्पादन नहीं होगा इसको बोलते हैं भूमि स्राम पूजी साहस या उत्याम इन के स्वामी क्या होते हैं क्वोन होते हैं हाउसोल्ड होते हैं जैसे हम लोग है ठीक है नार्मल पर पिपल जो आते हैं सब आते हैं इसी में second is producer sector producer sector the main work of producer sector is to produce goods and services for household sector लोगों के लिए यानी घरेवली छुद्ध के लिए वस्तमों और सेवाओं का उतपादन करना ठीक है क्यों करते है वस्तमों और सेवाओं का उतपादन for the generation of income आयका सेजन करने के लिए ठीक है so all producing units including sellers firms, shops are comes under producer sector जितने भी उत्पादर की इकालियां हैं जिसने factory वगरा प्लांट जो है factory और जितने भी दुकाने हैं, विक्रेता हैं फर्में हैं, सब आते हैं सब सामिल है उत्पादर क्छेतर में ठीक है, so these this sector produces goods and services with the help of factors of production, means land, labor and interpreneurship तो ये जो पुत्पादक लोग होते हैं वो मिस्राम, पुझी और सास इन सब का प्रियोग करके पुत्पादन करते हैं and who provides land, labor, capital and interpreneurship कौन से लोग है जो पुत्पादक को भूम, श्राम, पुझी और सास प्रदान करते हैं परिवार चित के लोग तो परिवा वाले ही लोग हैं तो मिलंगे है उत्पाद की अभी काम करते हैं सब मिलके। एक उठीक कुनिक उत्पादक अगते, लेभर सप्लाईबर्स लेबर्स करते, लाइब अपनी प्ल खुन में पार्च पार्टिक थि're ल्एक अपर संधो रिख भा मैं एजएंकिगर दाकैलाज संविशनांभुषा के टू निन तरह को इल्यक्स पीर्शर, यह जगए हैं सरकार के ट्रह के एल्फ ब्रदेशा काइए गॉर्वर्मंस्टर, इन परता लिए लिए सभर्शों भीम्स प्रूर्मंस्टर Якकर दाया करना कानून और विवस्था सब बनाए रखना ये गवर्मेंट काम है अे गवर्मेंट के रेस अे ये क्या कॉताय हा ये बनाइसता है क्या हूए है और ये रखना कान ये है अगर हमारे पास कुछ साधन नहीं उपलब्द हैं, संसाधन नहीं उपलब्द हैं, जिनसे हम कुछ वस्तुमों का उत्पादन नहीं कर सकते हैं, लेकिन वस्तुमें हमें चाहिए, तो हम दूसरे देशों से खरीटते हैं, और अगर हमारे पास कुछ जो ऐसे संसाधन हैं, जि निर्यात करते हैं, so this sector is related to export and import, ये sector जो है इचेते हैं, आयात और निर्यात से संबनित हैं, ठीक है, here we make transaction or exchange between the people of one country to other country, एक देश के लोग और दूसे देशों के लोगों किस साथ यहां पे लेनन होता है, capital का flow होता है, या income का flow होता है, ठीक है, flow of capital और income between domestic country and rest of the world, गरेलू देश और से स्विस्ट के साथ, पूजी का lane lane या I, का flow होता है, प्रवाह होता है, ठीक है, अब इतने में किसी कोई problem है, तो बता है, चार सेक्टर यह हो गए है, चार के अलावा जो अगले classes में जाओगे तो आप एक पाच्वा सेक्टर बैंकिंग सेक्टर पर दिखेगा, जहां पे money जो वहां पे flow करती है, इन चारों सेक्टर के बीच में money या income जो है, फ्लो करती है, एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर पर जाती है, दूसरा फिर पहले मे जाता रहता है, क्योश्यकोंangoip जाता नहीं है, ठीक है, अब इसके बाद इंटर सेक्टोरल फ्लो, इंटर सेक्टोरल फ्लो मींस फ्लो आप गूडसें सर्विसेस और फ्लो आप capital फ्लो आप money from one सेक्टर तू अदर सेक्टर, जितने भी यह सेक्टर है, चारों सेक्टर में क्या होता है, इंटर सेक्टरल फ्लो मलब अंतर छेत्री प्रवा, जो चारों छेत्र हैं, अंतर छेत्री प्रवा होता है हमें, तो सारे सेक्टर में एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर के मत है, आय का प्रवा होता है, पुजी का प्र सेक्टोरल फ्लो खेक है बिकॉज दिव तु दिस फ्लो वी कैं अंडेस्टेंड एट आट वीच्वली इंटर डिपेंडेंडेंट चितने भी सेक्टर है सब एक दूसरे पर निरवर है पॉडूसर सेक्टर इस डिपेंड वाग ऑन हाउस्वोल सेक्टर फॉड़ा फैक्टर सर घरेलू शेत्र नहीं बोलेंगे घरेलू का मलब पूरा अपना देश हो जाएगा ठीक है एंड हाउस्वोल सेक्टर इस डिपेंड ओन प्रोडूसर सेक्टर फॉर दियर गोड़ सेंसर्फसेज कंसप्शन गोड़ सेंसर्फसेज परिवार के छेत्र के लोग उत्पारक छेत इस प्रोड़ सेक्टर अरथ अविर गोड्सresoर सेंसर्फ सब्सक्शन गोर्स सेसेज पालव गोड़ सेसज अब पना एंड करता है landlord लेयर गोड ङ। सेक्टर ऑफंट फानग इने मताय प्रूसर सेक्टर इस थर gost कोल प्राफ्रीं सेक्टर, गौवर्मेंट इस टाक्से पालिए आपने काम इसके लिए इसको कर चाहिए और गैर कर राजरश गार कर राजिसु आप्वाएं पाप्ती आई है वह भी चाहिए So it depends on producer and household sector It imposes tax on producer and household Like excise duty, production tax, income tax, etc Both producer and household sector pay tax to the government And with this money, government provides security, defense, law and order, etc Jho bhi suraccha hai, kanun miyaastha hai, woh sab sarkar iske badle deeti hai Ab next hai, producers and household hai Tuh dheekhi liya, producers and household are dependent on government for defense, for security, law and order And government is dependent on people for its revenue Sarkar jho hai, woh logon per nirvar hai, apne ai ke liye, agam ke liye, sampraapht ke liye Ar log sarkar per nirvar hai, suraccha ke liye, kanun vivaastha ke liye Toh sab log eek dusi per depend hai So this is called intersectoral flow Because of this interdependence There is intersectoral flow It leads to intersectoral flow Iski wajah se antarchetri pravaga ka janw hoota hai And this flow may be in the form of goods and services Or in the form of money Means real goods and services may flow in the economy Or only money will flow In lieu of these services Jho bhi, ye blow hoota hai Voh kya ho s okay one can also be under the term Other term하는 rule Ipa die As per esempio Edo same That is spelled Rit Plow in goods and services is called Real flow and flow in money Is called Money flow क्या होता है इस दोनों चीज़े अप देखेंगे कैसे होते हैं Real flow means flow of real goods and services What are the goods and services produced in the economy These flow from producers to household And whatever services is required by the production sector It's flow from household to producer sector वास्तविक प्रवा में क्या होता है जो भी वास्तविक वस्तवियं सिवाय है उनका प्रवा होता है कैसे प्रवा होता है उत्पादक वर्क से परिवार छेत्र की लोगों की तरफ होता है और परिवार छेत्र जो है जब उत्पादक वर्क को ज़रुवत पड़ती है कारक सेवाओं की या साधल की तो ये लोग सेवाय देते हैं उत्पादक वर्क को ठीक है ऐसे चलता है परिवार वाले चेत्र की बदले में क्या मिलेगा इल्य वाप दफेक्टर सर्फिसेज प्रोवाइड़ बायदा हाउसोल स्क्टर देगेट कंसम्सें गूड़ सेंड शर्फिसेज उप्भो की वस्तमें सेवाइप प्राफ्त करते हैं हमने काम किया पुराने समय में क्या होता था when the money was not invented people work for each other one person does the work on other and in lieu of it they get some part of production पुराने समय में आप अप्राने समय मनगले यह चलता था लोग एक दूसरे कि लिए काम करते थे और बदले में क्या मिलता था उत्पादम का कुछ इसा मिल जाता था उसे ही बोलते हैं ते रियल प्लोग, so for the convenience, here we are studying a two-sector economy, सुविधा के लिए हम दो सेक्टर economy के बारे में बात कर रहे हैं, एक two-sector economy is that economy where only two sectors are present, ऐसी अट्विस्ता के बारे में हम पढ़ रहे हैं, सुविधा के लिए वास्तव में दो नहीं होती हैं, जो उपर पढ़ेते हुए, लेकिन सुविधा के आसान लगे, इसलिए हम दो के बारे में पढ़ रहे हैं, मान लिया कि दो ही सेक्टर है, और लिट्व सेक्टर आदियार, रेस्ट आप दवर्ड सेक्टर एंड गॉवर्मेंट सेक्टर इस नॉट प्रिजेंट, अगर शेस्विष्व और सरकार नहीं प्रिजेंट होगी, उपस्तित नहीं होगी, तो दो सेक्टर में कैसे प्लोग होगा, तो, हाउस्वोड सेक्टर विल प्रोवाइड फैक्टर सेल्सेस टू दा प्रोड्यूसर था, फादर प्रोडक्शन आप कंसंप्शन गुड्स, जो घरेलू छित के लोग हैं, उत्पादर को प्रोड को क्या दे रहे हैं? हैं, कारक्श सेवाय दे रहे हैं, भूम से हम पूजी साहस दे रहे हैं, जिससे उत्पादन हो, फ्रोड्यूसर इस प्रोड्यूसर चेंग होगा, उसके बदले में हाउस्वोड शेक्टर ने, परिवार चित ने जो भी सुधाय दी, उनको जो भी कार्य किया, उनके लिए ब समय क्जा आधीज़ पैस्चक्ती काम नहीं चल थिक है पैसे का काम इसमें नहीं नहीं हुआ कि यह कर दिरीर पलो है कि आतके काम कब होगा जम्पधी शाइन ठीक है, in money flow, money flows from one sector to other sector in lieu of their sales sales or products money flow में क्या होता है, जो भी वास्तविक वस्तविय और सेवा हैं उनके बदले में एक छेत्र से दूसरे छेत्र की और धन का प्रवा होता है ठीक है, जो अभी present time में हम देखते हैं यहां भी हम two sector की लेके चलने हैं, आसान रहे समझने में इसलिए ठीक है, money flows from producer sector to household sector in lieu of factor services rendered by the household sector जो भी परिवार्चित के लोग सेवाएं देंगे, कारक सेवाएं देंगे एक उत्पादक वर्ग को उसके बदले में उत्पादक वर्ग उनको क्या दे देगा, धन दे देगा, ठीक है धन देगा इसमें सेव, समान नहीं देगा खाने पीने के लिए, ठीक है जो भी जब हाउसोर सेक्टर को जुरूत पड़ेगी तो बहु के लिए वस्तुओं की, सेवाओं की, तो हाउसोर सेक्टर जाएंगे उत्पादक वर्ग के पास फार्म के पास जाएंगे और क्या करेंगे, बदले में वो समान वान खरीदेंगे जो भी सेवाएं हैं, जो भी वस्तुओं हैं, उनको खरीदेंगे और करिदे के बाद क्या होगा उनको वो सारी जो धन वगेरा अभी पहले लिये थे इंकम मिले थी अब वो चुगाएंगे पे करेंगे पैसा अब वह वाला रियल वाला फ्लो नहीं रहे गया ठेक हैं अब समझ में आ गया इसमें क्या होगा अब एक चीज़ इसमें नोट करना है, when household sector provides factor services to the producer, जब ये household sector जो है, सेवान को देता है उत्पादक वर्क को, तब बदले में क्या मिलता है, ताम्लम करेंध अंल की रोल मंने मिल्हette अलग एटायई। मुश्टेक न हटा मतनने पर तर गातल दैरि के बतल में हमस्ट सिंटने मीड़न जिस अंधर इंध्र परोड University से जारी, डिस दरफ एट्पोर अंधू इंध्री z introduction भाटा at एक है, the factor services are moving from household sector to producer sector, then money is moving in opposite direction, money जो है उसके opposite direction में जा रहा है, and when producer sector sell goods and services to the household in the opposite direction, means from household to the producer, money is closed in the form of the price of goods and services, in the form of money, जब उत्पादक वर क्या कर रहा है, परिवार छेत्र को उनकी जरूद की वस्त में, उब्भो की वस्त में और सेवाय दे रहा है, तो उसकी दूसरी direction में, opposite direction में, money जा रहा है, जा रहा है, वाला हाउस होल्ड वाले money वेज रहा है, परिवार की तरफ, ठीक है, कहने का मदलब यह है, money flows in the रिशी प्रोकाल of the real goods and services, वास्तविक वस्त में और सेवाओं के विपरी दिसा में, धन का प्रवा होता है, money flows in the opposite direction of the flow of real goods and services, जहां जिदर वास्तविक वस्त में और सेवाय जाएंगी, उसके opposite direction में money जाएंगी, जैसे हमारे पास आया, हमारे पास goods and service आये, तो हमारे पास से money जाएगी, दूसरे पास, farm के पास जाएगी, हमने farm के लिए काम किया, हमारे तरफ से सेवाएं गई, work गिया, तो farm की तरफ से हमारे पास money आएगा, Sumnach में आ गया, विपरी दिसा में काम करने का मतलब थ्या है, टीक है, डिसी प्रोकॉल का मदलब क्या है, what does डिसी प्रोकॉल of uh, real flow means money flows in the reciprocal of real flow means money flows in the opposite direction of real flow जिदर ते real flow जाएगा उसकी तरफ money जाएगा हमारे पास आ रहा है real flow तो हम से money जाएगा और हमारे पास से goods और संसेष अगर जा रही है, तो हमारे पास money आएगा, ठीक है, यही चीज, यह question हमें यही चीज समझाएगे, यह money flows opposite to the real flow, हाउ, ठीक है, अब किसी को बहुत प्रॉब्लम तो नहीं है, इसमें, receipt pro call वाला यह थोड़ा, तू सेक्टर में के बारे में हमने पड़ा है, ऐसे ही four sector में होता है, four sector में क्या होता है, four sector में government भी आ जाती है, government tax लेती है, बदले में उनको services देती है, कभी कभी, means money flows from the government to the people and from people to the government, rest of the world sector करेंगे, तो उसमें भी यह होगा, we export and import, then money will flow from one country to other country, यह export and import करेंगे, तो भी रहिसा होगा, money flow करेंगे इदर से उदर, यह बोलते है, इंटर्सेक्टोरल flow, इसी प्रोकाल का मनला opposite direction, ठेक है, आप किसी को अगर समस्चा है तो बताया नहीं तो,